सो हेलो एवरीवन, आप सभी दोस्तों का स्वागत करते हैं एक और नए इंपॉर्टेंट वीडियो में। सो इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक ऐसी IPO के रिलेटेड, जिस IPO के रिलेटेड हम लोग बात करने जा रहे हैं उस IPO के रिलेटेड दो बजे तक आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली, साथ ही एक लाख पचास हज़ार की प्रॉफिट किस तरीके से और कैसे हो सकती है। और यहाँ पे देखने को मिल रही है कि जिस तरीके से ग्रे मार्केट प्रीमियम और बड़े नाम इस कंपनी के साथ जुड़ने की वजह से जिस तरीके का यहाँ पे सब्सक्रिप्शन फिगर देखने को मिल रहा है वो काफ़ी बेहतरीन देखने को मिल रहा है। तो इसके अकॉर्डिंग क्या इस IPO में आपको अप्लाई करने के चलनी चाहिए या अवॉइड करके चलनी चाहिए और किस तरीके के इन्वेस्टर को यहाँ पे अप्लाई करने की प्लानिंग करनी चाहिए, इन सभी पॉइंट्स के रिलेटेड इस वीडियो में बात करने वाले हैं। सो पहले हम लोग कुछ एग्जांपल को देखेंगे, देन यहाँ पे कंपनी के बारे में बात बात करें हम लोग मेगा फ्लेक्स प्लास्टिक IPO के रिलेटेड। तो आज इस कंपनी की आपको Listing थी और इस एसएमई IPO की Listing कितने पे होते हुए देखने को मिला है, तो यहाँ पे 25% की Listing गेन आपको मिलते हुए देखने को मिली है। और अभी भी देखा जाए तो जो कारोबार करती रही है उसके अकॉर्डिंग थर्टी परसेंट के पे कारोबार अभी तक आज के डेट में करते हुए देखने को मिले, यानी कि यहाँ पे बाइंग सेलिंग दोनों होते हुए देखने को मिल रहा है, जो कि एक पॉजिटिव पॉइंट्स हो जाता है एसएमई IPO जो कि आजकल लिस्ट हो रही है उसमें ज़्यादातर एसएमई IPO में अपर सर्किट या आपको थोड़ी दिनों थोड़े समय तक यदि Listing से लेकर बात करें कुछ आवर तक आपको अच्छे खासे बेचने का मौका मिल जाता है। तो इस IPO के रिलेटेड यदि हम लोग बात करें तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे देखा जाए तो Listing मिलते हुए देखने को मिल चुकी है। जिस तरीके का सब्सक्रिप्शन फिगर आपको देखने को मिला था उसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो फिफ्टी टाइम्स ये IPO ओवरऑल सब्सक्राइब होते हुए देखने को मिली थी। इसी कारण से यहाँ पे इस तरीके का Listing है थोड़ा सा जो कि एक्सपेक्टेशन थे कि फिफ्टी परसेंट से ऊपर Listing होगी, लेकिन यहाँ पे देखा जाए तो अभी थर्टी परसेंट पे कारोबार करते हुए देखने को मिल रही। तो ओके ओके आपको Listing इन यहाँ से मिलते हुए देखने को मिल चुका है। आप में से कितने दोस्तों ने इस IPO में अप्लाई किया था और आपको अलॉटमेंट मिलते हुए देखने को मिला और आपने Listing डे पर सेल किया है या होल्ड किया है, कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं। मेरा तो पॉइंट ऑफ व्यू रहता है कि यदि आपको अलॉटमेंट मिलता है तो वहाँ पे आपको सेल और एग्जिट करके चलनी चाहिए, क्योंकि देखा जाए तो इस तरीके के एसएमई IPO में आपको किस तरीके से कंपनी आने वाले समय में परफॉर्मेंस करेगी वो सही से आपको कोई नहीं बता सकता। तो इस कारण से आपको अपने प्रॉफिट और प्रिंसिपल दोनों को प्रोटेक्ट करनी चाहिए इस तरीके के मार्केट सिचुएशन में। हम लोगों ने पीछे देखा कि एसएमई IPO मेगा फ्लेक्स IPO किस तरीके से आज के रेट में Listing होते हुए देखने को मिला है। उसी अकॉर्डिंग देखा जाए तो अनुपम रस यहाँ पे अनुपम स्वादिष्ट IPO के सॉरी annapurna swadisht IPO के रिलेटेड यदि हम लोग बात करें तो annapurna swadisht IPO की जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है वो आपको एक सब्जेक्ट टू रेट यानी कि देखा जाए तो एक लॉट पे यहाँ पे जो प्रॉफिट दिखा रही है वो एक लाख दस हज़ार का प्रॉफिट दिखाई दिखा रही है और ग्रे मार्केट प्रीमियम के अकॉर्डिंग सेवेंटी थ्री के आसपास इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम ट्रेड कर रही है, जो कि इसके कट प्राइस की बात करें तो सेवेंटी रुपीज़ रखी गई हुई है। कट प्राइस के अकॉर्डिंग देखा जाए तो कट प्राइस से ऊपर इस कंपनी की जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है वो आपको ट्रेड करते हुए देखने को मिल रही है। साथ ही साथ देखा जाए तो पहले दिन की सब्सक्रिप्शन फिगर आपको सेवनटीन लगभग अठारह गुना IPO सब्सक्राइब होते हुए देखने को मिला है। लेकिन हम लोग जिस समय वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं उस समय कितने सब्सक्रिप्शन स्टेटस देखने को मिली उसको आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। लेकिन अकॉर्डिंग टू सोर्स की बात करें तो सेवेंटी फाइव रुपीज़ पर इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम ट्रेड कर रही है, जिसके अकॉर्डिंग आपको Listing प्राइस one hundred forty five rupees देखने को मिल सकती है। साथ ही साथ देखा जाए तो एक सौ सात परसेंट की Listing गेन मिलने की चांस और पॉसिबिलिटी है और एक लाख चालीस हज़ार इन्वेस्टमेंट अमाउंट पे प्रॉफिट कितनी हो रही है, एक लाख पचास हज़ार की। लगभग देखा जाए तो पैसे आपके डबल से भी ज़्यादा बनती हुई देखने को मिल रही है, जो कि काफ़ी बेहतरीन पॉइंट्स रहती है। और देखा जाए तो जिस समय आप सभी के लिए वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उस समय तक की बात करें तो दस बज के तीस मिनट के आसपास जो आपको इसके सब्सक्रिप्शन फिगर है वो क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर की तरफ से थोड़ी सी पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिले, यानी कि बारह बजे के बाद एक अच्छे एप्लीकेशन आते हुए देखने को मिलेगी। वैसे बारह से से लेकर दो के बीच में कोई पॉजिटिव और डेवलपमेंट होती है तो आपको टेलीग्राम चैनल पर जुड़े रहेगा, वहाँ पे आपको शेयर कर दी जाएंगे सब्सक्रिप्शन फिगर। बात करें एच एन आई कैटेगरी की तो एच एन आई कैटेगरी में आज के डेट में हाफ ही आवर में जो कि दस बजे से स्टार्ट होती है एप्लीकेशन, उस टाइम्स में इस कंपनी ने लगभग बाईस गुना सब्सक्रिप्शन दिखा चुकी है। रिटेलर्स कैटेगरी की बात करें तो रिटेलर्स कैटेगरी में दूसरे दिन की समाप्ति के बाद चौवालीस टाइम से IPO सब्सक्राइब हुआ था और यहाँ पर देख सकते हैं लगभग सत्तर गुना IPO सब्सक्राइब हो चुकी है। और दूसरे दिन की समाप्ति के बाद हम लोगों ने पहले ही देखा है कि लगभग अठारह गुना IPO सब्सक्राइब हुई थी और हाफ आवर में ही इस कंपनी ने लगभग अट्ठाईस गुना सब्सक्रिप्शन दिखा चुकी है। ओवरऑल देखा जाए तो आज के डेट में इस IPO में लगभग आपको जो सब्सक्रिप्शन फिगर देखने को मिल सकती है, मेरे एक्सपेक्टेशन के अनुसार से देखा जाए तो 200 टाइम्स से ऊपर की सब्सक्रिप्शन फिगर या आपको यहाँ पे 150 से ऊपर की सब्सक्रिप्शन फिगर आपको देखने को मिल सकती है। दो तरीके से यहाँ पर रिएक्शन देखने को मिल सकता है, क्योंकि आज के डेट में मार्केट की सिचुएशन की बात करें तो मार्केट भी काफ़ी अच्छी पॉजिटिव आपको बिहेव करते हुए देखने को मिल रही है। क्योंकि निफ्टी की यदि हम लोग बात करें तो निफ्टी में आपको एक सौ पंद्रह यानी कि एक सौ बारह पॉइंट्स की गेन आपको देखने को मिले, लगभग six point four seven percent की तेज़ी के साथ निफ्टी आपको कारोबार कर रही है। सेंसेक्स की बात करें तो यहाँ पे तीन सौ सड़सठ पॉइंट्स की गेन सेंसेक्स में देखने को मिल रहा है। परसेंटेज वाइज बात करें तो zero point six two percent की गेन के साथ आपको काम कर रही है। तो ओवरऑल देखा जाए तो निफ्टी और पूरे इंडियन मार्केट में आज के डेट में एक पॉजिटिव सेंटीमेंट देखने को मिल रहा है, जो कि फ्राइडे के दिन गिरावट हुई थी वो आपको शॉर्ट कवरिंग कवरिंग आज के डेट में देखने को मिल रही है। जिन्होंने वहाँ पे सेलिंग किया था वो आपको आज के डेट में बाइंग करते हुए देखने को मिल रहा है, क्योंकि देखा जाए तो इस कारण से आज के डेट में इंडियन मार्केट में पॉजिटिव माहौल बनी हुई है। कल के डेट में यदि पॉजिटिव माहौल रहती है तो और एक पॉजिटिव सेंटीमेंट IPO मार्केट के लिए देखने को मिल सकती है। मैंने क्यों लिखा है कि दो बजे से पहले आपको देखनी चाहिए, तो क्योंकि यहाँ पे देखा जाए तो आपको इस IPO में अप्लाई करने की लास्ट डेट आज की डेट होने वाली है, यानी कि नाइन्थ नाइनटीन्थ ऑफ September आज के डेट में इस IPO में अप्लाई कर सकते हैं। वैसे फाइव पी एम तक कितने इस IPO में सब्सक्रिप्शन फिगर आपको देखने को मिलती है उसके related five to six P M में कोशिश करूँगा कि आप सभी के लिए वीडियो के माध्यम से अपडेट कर दूँ कि किस तरीके से रिकॉर्ड सब्सक्रिप्शन होते हुए देखने को मिला है नहीं। वैसे देखा जाए तो यदि आप इस IPO में अप्लाई करने की प्लानिंग कर रहे हैं और नेट बैंकिंग और आसपास का यूज़ करते हैं तो वहाँ पे आपको दो बजे से पहले आपको अप्लाई कर देनी चाहिए, क्योंकि कई सारे जो बैंक्स के रूल होती है उसमें आपको दो बजे या तीन बजे, कोटक महिंद्रा बैंक की बात करें तो दो बजे से पहले आपको अप्लाई करना रहता है आसपास से और नेट बैंकिंग से। और एच की बात करें तो यहाँ पे दो बजे से पहले और कई सारे जो बैंक है उनकी जो थोड़ी सी टाइम ड्यूरेशन रहती है वो आपको थोड़ी सी दो से तीन के बीच में फ्लक्चुएट करते हुए देखने को मिलता है। तो यदि आप नेट बैंकिंग और आसपास यूज़ कर रहे हैं तो तीन बजे से पहले अप्लाई कर दीजिए। और यदि आप किसी ब्रोकरेज फॉर्म के द्वारा अप्लाई करें यानी कि Zerodha से आप मेनली इस IPO में अप्लाई कर सकते हैं, उसका लिंक और इसी तरीके से आने वाले एस एम IPO में अप्लाई करने के लिए उसके लिए आप DEMAT ACCOUNT ओपन करवाना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है Zerodha का, वहाँ से आप ओपन करवा सकते हैं। तो वहाँ से यदि आप अप्लाई करने की प्लानिंग कर रहे हैं अप्लाई कर सकते हैं। यूपीआई मैंडेट जो आपको आएगी वो पाँच बजे से पहले आपको एक्सेप्ट करनी होगी। तो ओवरऑल चार बजे से पहले यदि आप अप्लाई कर देते हैं रिटेलर्स कैटेगरी में और तो आपको पाँच बजे से पहले मैंडेट आपको एक्सेप्ट करनी होगी, नहीं एक्सेप्ट कीजिएगा तो आपकी जो एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट मानी जाएगी। तो इस तरीके से आपको अप्लाई करके चलनी है। और यदि आप अप्लाई करने की प्लानिंग कर रहे हैं तो सेवेंटी रुपीज़ जो इसके कट प्राइस है उसी कट प्राइस पर आपको अप्लाई करनी है। ओवरऑल देखा जाए तो annapurna swadisht IPO की जो इशू साइज़ है वो thirty point two five crore की आपको देखने को मिले है। और इस इशू साइज़ में क्यू आई बी की पार्टिसिपेशन है। S M E I P O होने के बावजूद भी जो रिसेंटली कुछ महीने में जो भी IPO आई है उन सभी में क्यू आई बी के पार्टिसिपेशन नहीं देखने को मिलता है। क्यू आई बी के पार्टिसिपेशन उसी S M E I P O में देखने को मिलती है जिस एस एम ई कंपनी में आपको काफ़ी अच्छी ग्रोथ और अपॉर्चुनिटी देखने को मिलता है उसके लिए। तो क्यू आई बी के पार्टिसिपेशन और साथ ही साथ शंकर शर्मा का नाम जुड़ने की वजह से इस कंपनी में काफ़ी अच्छी ग्रे मार्केट प्रीमियम बज बनी हुई है। साथ ही साथ सब्सक्रिप्शन भी काफ़ी अच्छी होते हुए देखने को मिला है। हम लोग जाते जाते सब्सक्रिप्शन डाटा की बात देख सकते हैं रिटेलर्स कैटेगरी में आपको इकहत्तर गुना IPO सब्सक्राइब हो चुकी है और टोटल ओवरऑल साढ़े अट्ठाईस गुना IPO सब्सक्रिप्शन फिगर दिखा चुकी है। तो आप में से कितने दोस्तों ने इसको स्टडी के लिए वॉच लिस्ट में रखे हुए हैं या आप इस IPO में अप्लाई कर रहे हैं, कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं। I love to know. So I hope आपके लिए सारी इन्फॉर्मेशन यूजफुल है। वीडियो को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलता है एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।